Dear student, welcome to the Universal. आज मैं आप लोगों को प्रश्नावली 4.1 का क्वेश्चन नंबर टू बताने जा रहा हूँ। तो इसमें दिया हुआ है, निम्न स्थितियों को द्विघात समीकरणों के रूप में निरूपित कीजिए। जैसा कि आप लोगों को पता होगा, द्विघात समीकरण का स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है, a x square plus b x plus c is equal to zero, जहाँ पे a is not equal to zero. A किसी भी हालत में जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, नहीं तो वो द्विघात समीकरण नहीं होगा। ठीक है, तो इसमें क्या करना है, हम लोगों को कंडीशन सिर्फ द्विघात समीकरण के फॉर्म में बना के रखना है, उसको सॉल्व नहीं करना है। ठीक है, पहला क्वेश्चन देखते हैं। एक आयताकार भूखंड का क्षेत्रफल 528 मीटर स्क्वायर है। यदि क्षेत्र की लंबाई दिया, क्षेत्र की लंबाई मीटर में, चौड़ाई मतलब इसको पढ़ना बंद कीजिए, क्षेत्र की लंबाई चौड़ाई के दोगुने से एक अधिक है, चौड़ाई के दोगुने से एक अधिक है, ये कंडीशन हो गया। हमें भूखंड की लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करनी है, इसके लिए आपको द्विघात समीकरण बनाना है। ठीक है, सबसे पहले तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि आयताकार भूखंड का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई इंटू चौड़ाई। चलते हैं क्वेश्चन पे। दूसरा का पहला, माना आयताकार भूखंड की चौड़ाई is equal to x metre में है एवं प्रश्नानुसार क्या बोलता है, एवं नहीं लिखेंगे, प्रश्नानुसार लंबाई चौड़ाई से दोगुने से एक अधिक है, two into x plus one metre. ठीक है, अतः भूखंड का क्षेत्रफल is equal to लंबाई इंटू चौड़ाई होगा, two x plus one into x metre square. ठीक, मीटर स्क्वायर नहीं भी लिखेंगे चलेगा, क्योंकि हम लोगों ने मान लिया एक्स क्या मीटर में होगा। दिया क्या है, आयताकार भूखंड का क्षेत्रफल 528 मीटर स्क्वायर, ठीक है। इसलिए two x plus one into x metre square is equal to पाँच सौ अट्ठाईस मीटर स्क्वायर। यहाँ से metre square metre square cancel हो जाएगा। अब इसको इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, two x square plus x square sorry x is equal to पाँच सौ अट्ठाईस। यहाँ से क्या हो जाएगा, two x square plus x minus five twenty eight is equal to zero. ये हो गया, फॉर्म हो गया, जो द्विघात समीकरण का फॉर्म होना चाहिए ये इस क्वेश्चन के लिए हो गया। बहुत ही सिंपल है। दूसरा क्वेश्चन देखिए, कहता है दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांकों का गुणनफल 306 दिया हुआ, हमें पूर्णांकों को ज्ञात करना है, ठीक है। दो धनात्मक पूर्णांक, धनात्मक पूर्णांक समझ रहे हैं, चार पाँच छः सात आठ नौ दस सब धनात्मक पूर्णांक है, लेकिन दो क्रमागत माना धनात्मक पूर्णांक is equal to x. दिया क्या है, दिया दो धनात्मक पूर्णांकों का गुणनफल is equal to three nought six. Direct लिखते हैं, ज़्यादा घुमा फिरा के लिखना नहीं है इसमें, समझ लीजिए बस काफ़ी है। यहाँ से x square plus x minus three nought six equal to zero, ये हो गया। बस इतना ही निकालना था हम लोगों को, इस पर कुछ नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि हम लोगों को इस खाली खाली जो है आपको धनात्मक ये द्विघात समीकरण के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर देना है, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, कहता है रोहन की माँ उससे 26 वर्ष बड़ी है, मतलब रोहन से 26 वर्ष बड़ी है उसकी माँ, उनकी आयु वर्षों में, वर्षों में लिया हुआ का गुणनफल अब से तीन वर्ष पश्चात 360 हो जाएगी। हमें रोहन की वर्तमान आयु ज्ञात करनी है, वर्तमान आयु ज्ञात करनी है, तो यहाँ से हम लोग मान लेंगे, माना रोहन की वर्तमान आयु इज इक्वल टू एक्स वर्ष, तो प्रश्न से क्या हो जाएगा, रोहन की माँ की आयु 26 वर्ष, रोहन से 26 वर्ष बड़ी है, ठीक है, उसकी माँ। कहता है कि अब से तीन, तीन वर्ष पश्चात ये हो गया रोहन की माँ की वर्तमान आयु is equal to x plus twenty six वर्ष, ठीक है। और क्या बोल रहा है, तीन वर्ष पश्चात मतलब कि तीन वर्ष बाद। इसको यहाँ से प्रश्न से यह लिख सकते हैं या तो नहीं भी लिख सकते हैं, एवं, एवं लिख देते हैं। तीन वर्ष पश्चात x प्लस थ्री रोहन की आयु और इसकी आयु कितनी हो जाएगी, उसकी माँ की आयु x plus twenty six plus three, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन मतलब कि गुना इज इक्वल टू तीन सौ साठ हो जाती है। तो यहाँ से हम लोग इसको सॉल्व करेंगे, x plus three into x plus twenty nine to three sixty. यहाँ से एक्स स्क्वायर प्लस उनतीस एक्स प्लस तीन एक्स प्लस उनतीस गुना तीन कीजिए, नौ तीन सत्ताईस, तीन दूने छः, दो आठ, ठीक है, is equal to three sixty. यहाँ से एक्स स्क्वायर बत्तीस एक्स, अब ये इधर माइनस में आएगा, सतासी माइनस तीन सौ साठ is equal to zero, x square plus बत्तीस एक्स माइनस तीन पाँच पंद्रह में से आठ गया सात, दो सौ तिहत्तर। ये हो गया हमारा। यहाँ से जो x निकालेंगे किसका हो जाएगा, रोहन की आयु। तो ये हमारा जो द्विघात समीकरण है ये रोहन की वर्तमान आयु ज्ञात करने के लिए मतलब कि है। और चौथा नंबर का क्वेश्चन देखते हैं हम लोग।
क्या कह रहा है, एक रेलगाड़ी 480 किलोमीटर की दूरी समान चाल से तय करती है। यदि इसकी चाल 8 किलोमीटर प्रति घंटा कम होती है तो वो उसी दूरी को तय करने में तीन घंटे अधिक लेती है। हमें रेलगाड़ी की चाल ज्ञात करनी है, ठीक है। इसके लिए आपको द्विघात समीकरण बनाना कि हमें रेलगाड़ी की चाल निकालनी है, ये कंडीशन दिया हुआ है। सीधे समझिए, देखिए क्या है कि 480 किलोमीटर दूरी जानी है, अगर वो मान लिया जाए कि x kilometre प्रति घंटा के हिसाब से चल रहा है तो इसका टाइम कितना होगा, 480 बटे एक्स, ठीक है। और कहता है कि अगर वो चाल में जो मैंने x माना था उसको और घटा दिया जाए, x minus eight हो जाएगा, वो चाल से अगर चले तो तीन घंटा समय अधिक लेगा। क्वेश्चन देखिए, सिंपल है इस। माना रेलगाड़ी की चाल is equal to x kilometre per hour. प्रश्न से और हम लोग क्या जानते हैं, यहाँ लिख देते हैं, हम जानते हैं समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे चाल, ठीक है। वैसे भी काम होगा। प्रश्नानुसार, मतलब प्रश्न के अनुसार अगर 480 किलोमीटर दूरी x kilometre प्रति घंटा के हिसाब से चलता तो जो टाइम लेता है, यहाँ पे एक टाइम निकलेगा ना, तो और 480 kilometre x minus eight hour, eight kilometre पर प्रति घंटा के हिसाब से चलता है, दोनों समय ही देगा क्योंकि ये दूरी है, ये चाल है, और इसका जो मान निकलेगा वो समय होगा और इसका भी जो मान निकलेगा वो भी समय होगा। अब सपोज कीजिए कि अगर आप चार किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से चलते हैं तो घर से आप स्कूल मान लिया जाए कि पाँच मिनट में पहुंचते हैं, और अगर चार किलोमीटर से और कुछ घटा देंगे तो टाइम और ज़्यादा लेगा, ठीक है। तो वही कहता है कि ये जो टाइम होगा इससे तीन घंटा ज़्यादा होगा, तो तीन अगर इधर जोड़ देंगे, अगर इसको मान लिया जाए कि ये चार घंटा लेता है तो ये तीन ज़्यादा लेगा तो ये सात घंटा लेगा, तो इसको बराबर करने के लिए या तो तीन इधर जोड़ देंगे या तीन इधर घटा देंगे तो बराबर हो जाएगा। तो वही तीन घंटा अधिक लेता है, ये टाइम अधिक होगा तो इधर तीन घंटा घटा देते हैं, ठीक है, तो ये दोनों बराबर हो जाएगा, ठीक है। इतना समझ में आया। अब इसका सॉल्यूशन निकालने के लिए हम लोग द्विघात समीकरण बनाएंगे। चार सौ अस्सी एक्स माइनस एट, ये इधर से मल्टीप्लाई, ये इधर से मल्टीप्लिकेशन होगा। चार सौ अस्सी एक्स माइनस आठ से आठ ही चौंसठ, चार छः आठ चौके बत्तीस, छः अड़तीस, minus three x square plus आठ तीन चौबीस एक्स is equal to चार सौ अस्सी एक्स। ये कैंसिल हो गया, ठीक है। यहाँ से क्या हो जाएगा, minus three x square plus चौबीस एक्स माइनस अड़तीस सौ चालीस is equal to zero. अब यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, माइनस थ्री कॉमन ले लेते हैं, आठ चार बारह तीन पंद्रह, तो एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स ये प्लस हो जाएगा, तीन कम तीन, तीन दूना छः, तीन आठ चौबीस, इतना जीरो, ये उधर जाएगा जीरो हो जाएगा। तो x square minus eight x plus बारह सौ अस्सी is equal to zero. ये हो गया हमारा रेलगाड़ी की चाल निकालने का द्विघात समीकरण। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट, आप सभी को कैसा लगा ये वीडियो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिए। आप लोग लाइक नहीं करते ना सब्सक्राइब करते हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। आपको हर एक वीडियो में अच्छा कंटेंट मिलेगा और आप जो भी डाउट चाहते हैं कि हाँ क्लियर करूँ तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, मैं उस पर अलग से एक वीडियो बनाऊंगा अगर आपको कोई डाउट होगा तो। तो और जो बेल आइकन को नहीं दबाए हैं वो भी बेल आइकन को दबा लें, ताकि जैसे मैं कोई वीडियो डालूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप उससे फ़ायदा उठा सको। Thank you very much.